कि पिखार का हर एक बाप करता है और उसक्ता है अपने तोद् juicy कार हो तोप मीसे नहीं पड़ता तो बीयम महें साही बोला था थह देख रहा है और जेल से बाहर आते ही उन्होंने एक बार फिर से सरकार पर बड़ा हमला बोला है कहा हाई कि सच्चाय के आवाज को कोई दवा नहीं सकता है आपको बता दे कि जेल से निकलने के बाद पतना से आज घर जाने के करम में मुझे अफ़ा कूर्टर गोबर से ही पहुँचे थे जहां उन्होंने सबसे पहले मंदिर में आके फुजार से ना की फिर बाद में पत्रकार के सवालों का जवाब देते हो मनुस कसे अपने का की सरकार जो है वह सच्चाय की आवाज को दवा नहीं सकता है तुरे मामले को लेकर क्या कुछ कह रहा है यूटूबर मनीश कसे अप पहले आप तो बिहार का हरे कण कण पावन है और ये भूमी पर मैं पैदा हुआ हूँ जिस दिन मैं इस भूमी पे पैदा हुआ और हो समाला उसी दिन मुझे एसास हो गया कि हमें संघर्ष करना है और नया इतिहास बनाना है मझपरपूर जो जिस रास्ते से मैं गुजरते रहता हूं हमेशा मेरा घर से पटना जाने का रास्ता यही है तो यह मेरे लिए हमेशा पावन भूमी रहा है और ऐसा नहीं है कि यहीं भूमी भार अब सिर्फ बिहारी का नहीं पूरे भारत का कण कण जो है वहाँ पे राम बस्ते हैं वहाँ पे सीता बस्ती है वहाँ पे गुरु कोविन सिंग बस्ते हैं वहाँ पे दसरत माजी बस्ते हैं बाई जो है यहां पे दिपर्थादूर है इन्हों ने अपना जलवा भी खेरा था और भाई का फोन आया और मैं यहां पे चला आया पिता जी हैं देखे कि इतना सिंपल रहते हैं और यह इतना सिंपल होने के बावजूद अपने बेटे को स्टार बना दिये बिहार का हर एक बाप संघर्ष करता है और वो सोचता है कि अपने बेटा को जो है ना राजा बेटा बनाओंगा और वो बनाता है कुछ बाप जो है वो बना देते हैं लेकिन कुछ लोग असफल हो जाते हैं वो अपने बेटे को जो है राजा बेटा नहीं बना बना पाते हैं तो उनका उम तो पूरे मामले को लेकर क्या कुछ कह रहे थे मनीश कस्यप आपको बता दे कि कल नौ महीने के बाद यूटूबर मनीश कस्यप जेल से बाहर रिहा हुए थे जिसके बाद आज अपने घर जाने के करम में मुझपरफुर पहुँचे है ओहीं राष्टे में जगा जगा उनका लोगों ने जम कर स्वागत किया है। जफ़परपुर के गोवर सही चोक पर भी उनका भव्ब तरीके से श्वागत किया गया जिसके बाद उन्होंने मंदिर में उतर के पूजा अर्षिना किया है उहीं उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि एक शाधारन बाप का जो लर्का है वह अपने लर्के को काम